सूप्रबाद मैं प्रमिला देवी असिस्टन्ट प्रोफेसर हिंदे विबाग कन्या माविदेल्य खरकोदा पिछले वीडियो में हमने वर्ण विचार के अंतरगत वर्ण के प्रथम बेद स्वर के विशय में जाना था आज का हमारा उपविशय है वेंजन जिन वर्णों का उचार्ण स्वरों की सहयता से किया जाता है वे वेंजन होते हैं यानि जिनके उचार्ण में हावा अवरुद होकर यानि रुख कर बाहर निकलती है वे वेंजन कहलाते हैं ये संख्या में 33 होते हैं अब वेंजन के भेद वेंजन के तीन भेद होते हैं, स्पर्ष वेंजन, अंतस्त वेंजन और पूश्म वेंजन सबसे पहले हम स्पर्ष वेंजन के विशे में जानेंगे स्पर्ष वेंजन, जिन वेंजनों का उचारण, कंठ, होट, जीवा, आधी के स्पर्ष द्वारा होता है वे स्पर्ष वेंजन कहलाते हैं जैसे क, च, ट, त, प, यानि कावरग, चावरग, टावरग, तवरग और पवरग अब है अंतस्थ वेंजन अंतस्थ वेंजन, जिन वेंजनों का उचारण करते समय, जीवा पूरी तरह मुख के किसी भाग का स्पर्ष नहीं करती, वे अंतस्थ वेंजन कहलाते हैं ये संख्या में च्यार हैं, जैसे य, र, ल, और व इसके बाद है उश्म वेंजन, उश्म, उश्मा यानि गर्मी जिन वेंजनों के उचारण में हवा के रगड खाने के कारण मुख से उश्मा यानि गर्मी निकलती हैं, वे उश्म वेंजन कहलाते हैं ये संख्या में च्यार हैं, जैसे श, श, स, ह इसके बाद है संयुक्त वेंजन, संयुक्त कार्थ जुड़ा हुआ या जुड़ना, जब एक स्वर रहित वेंजन, दूसरे स्वर रहित वेंजन के साथ मिलकर एक नया वेंजन बनाते हैं, वो संयुक्त वेंजन कहलाते हैं, ये संख्या में च्यार हैं, जैसे प्षर, त्र, जन और श्रे इसके बाद है द्वित्व वेंजन द्वित्व यानि दो जब एक स्वर रहित वेंजन का समान स्वर सहित वेंजन से मेल होता है तब वह द्वित्व वेंजन कहलाता है जैसे धक्का, मुक्का, आदी इसके बाद है संयुक ताक्षर वेंजन जब एक स्वर रहित वेंजन का भिन स्वर सहित वेंजन से मेल होता है तब वह संयुक ताक्षर कहलाता है जैसे त्याग, प्यास, आदि धन्यवाद